हेलो फ्रेंस हमारे चैनल पे आप सब का स्वागत है आज हम बात करेंगे मसालों की तो चलिए मैं आप सब को ले चलती हूँ मसालों की दुनिया में और अवगत कराती हूँ उनके कुछ अद्भुद गुनों से मसाले का उपयोग प्राचीन काल से होता है मसाले में बहुत ही जादा पोशकता रहती है और आधुनिक विज्ञान ने भी ये सिद्ध किया है यह सारे मसाले किचिन में आपके मित्र है और आपके परिवार की सिहत को तंदुरुस रखने के लिए आप इस्तिमाल कर सकते यह च बढ़ाती ही है साथ में यह सारी चीजें किसी अच्छे खासे दवाईयों से भी जादा असरदार हैं चमतकारिक है और समझो पोश्टिक्ता की शक्ति स्थल हैं यह सारे मसाले सही मात्रा में यूज़ करें और बनाए अपने पूरे परिवार की सेहत को तंदुरुस इन मसा सालों की चीजों से छोटे-छोटी शारे रिक दिक्कते तो चूमंतर हो ही जाती है साथ ही बड़ी बिमारिया जैसे कैंसर, रिदय रोग, ब्रेन संबंदी बिमारिया, लिवर, डाइबीटीज में भी बहुत कारगर है और डाइजिशन को भी भैतर रखती है इसमें सबसे पहले हम देखते हैं आपकी किचन में रखा हुआ मिसाले का डिबबा, यह हर किचन में रहता है और सबसे जाद उपयोगी हैं, इन में रखी चीजे आप परिवार को कितनी बिमारियों से दूर रखकर तंदरुस्त बना सकते हैं, इस जब्बे में साधारंता साथ और छोट तो चलिए, एक-एक करके जानते हैं इन चीजों की पौश्टिकता के बारे में, सबसे पहले मिर्च पाउडर, मिर्च पाउडर से खाने का टेस्ट बढ़ता है और इसमें पाए जाने वाले केपसिस्यन इसकी तीरवता या तीखापन बढ़ाते हैं, मिर्च हमारे देश मे पंद्रवी शितापदी के अंत में पूर्त गालियो द्वारा लाई गई, इससे पहले खाने में तीखापन लाने के लिए काले मिर्च का प्रयोग होता था, इसका उद्गम स्थान मेक्सिको है, यह मिर्च आज हमारे किचन का अभिन अंग है और इसमें पाए जाने वाले इंडॉर्फिन, दर्द निवारक, आवेंट्मेंट, नेसल स्प्रे, त्वचा के दाग धबे मिटाने की दवा में इस्तिमाल होता है, मिर्च में विटामिन C, प्रोविटामिन A, बीटा केरोटन और विटामिन B6 पाए जाते हैं, इसमें पाए जाने वाला केपसिसिन रख प्रवा बढ़ाता है, एक अध्यन में पाया गया है कि मिर्च के इस्तिमाल करने से नमक का इस्तिमाल कम हो जाता है, जो रिदय को तंदरुस रखता है, अतहा मृत्युदर भी घटती है, ऐसा कहते हैं कि इसमें नैसरगिक तीखापन इसले था कि इससे मनुष्य और दूसर प्रानियों से पेड़ की रक्षा की जा सके है, क्योंकि इसका फल खाने से मुँ में आग लग जाती है, परन्तु इंसान को ये स्वाद भी भागया और मिर्च के जलन के साथ चीना भी सीख लिया, सरसो, इसके चिकित सक्या गुन और स्वाद के कारण इसका इस्तमाल विश्व के बहुत सारे प्रदेशों में होता है, सरसो के बीज और पत्तों में प्रचूर मात्र में मिनरल्स रहते हैं, जिसे काल्शियम, मंगनीशियम, फॉस्फुरस, पोटाशियम और भरपूर फाइबर्स पाय जाते हैं, और साथ ही फोलियेट और विटामिन A भी रहते हैं, ये शरीर के बहुत सारे कैंसर की रोक्थाम है, इसमें पाय जाने वाले ओमेगा 3 फाटी आसिद से कार्डियो वेस्किलर स्वास्थे में भी सुधार होता है, श्वसन सम्मंदी रोग जैसे सर्दी, साइनस प्रॉब्लम्स को मिटाने में भी कारगर है, इसके प्लास्टर से दर्द में बहुत रहत मिलती है, तवचा औ और चेहरे पर लगाने से दाग धबे मिट जाते हैं, और तवचा में चमक आती है, इससे डाइबिटीस की भी रोग थाम होती है, पीली सरसो का पाउडर सालेट पर डालने से अच्छी खुशबू आती है, और इससे अचार का स्वाद बहुत बढ़ जाता है हल्दी, हल्दी के घटकों में खुब और शिदिय गुन है, इसमें पाई जाने वाले कर्क्यूमिन शक्तिशाली आंटियोक्सिडिन्ट है, जो ब्रेन की कारिश शक्ति बढ़ाता है, रिदय रोगों के रिस्कों कम करता है, कैंसर की रोगथा में भी महत्वपून है, और अ हल्दी में होने वाली बिमारियों से भी लड़ता है, हल्दी, फाइबर, पोटाशियम, विटामिन B6, मैंगनीशियम और विटामिन C का अच्छा सोर्स है, पचन में सहायक है, इसमें अंटी बिक्टिरियल प्रॉपर्टीज रहने के कारण या अंटिसेप्टिक है, यह दा हल्दी से कॉलेस्ट्रॉल की रोक्थाम होती है, इसमें पाई जाने वाले आंटी ऑक्सिजन्स त्वचा का आरोग्य बढ़ाते है, यह दाग धबो को मिटाता है, हल्दी का इस्तिमाल करने के लिए हल्दी को दूद के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाए, यह दाग धबे मिट जा देता है और मुहा से भी खत्म कर देता है, जुरिया खत्म हो जाती है, हल्दी का पानी बहुत ही पोशक होता है, एक ग्लास पानी गुन-गुना करके इसमें आधा चमच हल्दी डालिए, अगर चाहे तो थोड़ा शेहद भी डाल दीजिए, अच्छी तरह हिलाईए, य शरीर को अंटी ऑक्सिजिएंस भी मिल जाएंगे और आरोग्य लंबे समय तक अच्छा रहेगा, तो है ना यह हल्दी चमतकारिक और आपका मित्र, जीरा, छोटे-छोटे दिखते वाले इन बीजों में आईरन की प्रचूर मात्रा रहती है, यह पचन में भी सायक है और श अवान महसुस करते हैं, इसके इस्तेमाल से तवचा यूवा जैसी दिखती है, इसमें कैंसर अवरोधी गुन है, डाइरिया पर यह उप्यूक तिलाज है, और ब्लड शुगर को नियंतृत रखता है, कॉलेस्ट्रोल को कम करता है, इसके हाइपोलिपिड में गुन के कारण यह उच्च मात्रा में पाए जाने वाले फैट को नियंतृत रखता है, जीरा पाउडर दही में डाल कर खाने से शरीर का कॉलेस्ट्रोल घटता है, जीरा वजन घटाने में भी कारगर है, जीरा स्मरन शक्ति का भी विकास करता है, यह उर्जा का बहुत अच्छा सोर्स है, और इसमें विटामिन A, C, E, B6, थियामिन, राइबोफलेविन, नियसिन रहते हैं, साथ ही आइरन, मगनीशियम, कॉपर और फोस्फोरस ऐसे मिनरल्स भी इसमें रहते हैं, इसमें प्रचूर मात्रा में प्रोटीन्स, अमीनो आसिद्स, काब्स, डाइट्री फाइबर्स औ दिन में आविश्यक मात्रा में जरूरी सारे पोशक तत्व शरील को मिलते हैं, यह पाइल्स का भी नाश करता हैं, इसमें मौजूद आंटी-फंगल, आंटी-माइक्रोबियल प्रॉपरटीज ने सरगिक रेचक जैसा काम करती हैं, निद्रा-दोश में भी उप्यूग्ध है, इसकी हिपनौटिक गुन के कारण नीन दाने में बहुत सायक है, हिंग, हिंग खाने को स्वादिश बनाता है और दाल, सबजी, सामबर और अचार में इस्तिमाल होता है, सेहत के लिए हिंग बहुत उप्यूग्ध है, इसमें पाई जाने वाले रसायन, कोमरिन खून को पतला रखने में मददकार है, जिससे ब्लड क्लोटिंग को रोका जा सकता है, और ब्लड प्रेशर नियमित करने में बहुत कारगर है, यह पचन क्रिया की दिक्कते कम करता है, और पेट में गड़बड, गैस क्रूमी और आईबियस नियंतृत रखता है, कब्स में भी करने में हिंग उप्युक्त है हिंग अद्रक और शेहत का मिश्रन सूखी खासी ब्रॉंकाइटस फ्लू और अस्थमा को मिटाता है हिंग नर्वस डिसॉर्डर्स जैसे हिस्टीरिया या फिट्स के लिए भी कारगर है इसमें पाए जाने वाले आंटी ऑक्सिजन्स कैंसर से ब बहुत कारगर है अजवायन इसके उग्रगंद के कारण संस्कृत में अजवायन को उग्रगंदा भी कहते हैं इसके पेड को बिश्चिप स्वीड कहते हैं अजवायन के सेवन से डेजेशन में सुधार होता है और भूग भी बढ़ती है साथ ही असिडिटी और अपचन से तुरंत राहत मिलती है इसके सेवन से खासी ठीक होती है और कान एवं दाथ के दर्थ के लिए भी बहुत उप्युक्त दवा है कितने भी गंबीर कान दर्थ के लिए दो बूंद अजवायन का तेल डाल ले इससे दर्थ मिट जाता है दाथ दर्थ के लिए एक ग्लास पानी में एक चमच अजवायन और नमक डाल ले और उससे कूले करें तुरंथ ही राहत मिल जाएगी अजवायन को जला कर उसकी भाब भी मूँ के अंदर लेने से आश्चर्यकारक परिनाम दिखता है यह माउथ वॉश की तरह काम करता है अजवायन क्रश करके जखम पर डालने पर स मेटबॉलिसम बहतर होता है वजन घटाने के लिए बहुत महत्वपून है इसके सेवन से बालों को सफेद होना रुपता है यह मच्छर को भगाने के लिए भी बहुत कारगर है सरसो का तेल और अरजवायन मिलाए और यह मिश्रन कार्डबोर्ड पर लगा लीजिए कमरे के एक कोने में रख दीजिए तो मच्छर तुरन भाग जाएंगे और पूरा घर खुबसरन घर्न से भर जाएगा धनिया पाउडर धनिये में कैल्शियम, सेलेनियम, आयरन, मैंगनेशियम, मैंगनीज यह मिनरल्स और प्रचूर मात्रा में डायेटरी फाइबर्स रहते है थोड़ा विटामिन भी रहता है धनिये को रोस्ट करने से इसकी महक, स्वाद और तीवरता बढ़ जाती है पिसे ह धनिये की महक जल्दी खत्म होती है इसलिए जब इस्तिमाल करना हूँ उसी समय पीसना अच्छा रहता है धनिया पचन क्रिया में मददकार है इसमें आंटी ऑक्सिजन प्रॉपर्टीज रहती है जो लिवर की कारेशम्यता बढ़ाती है इसके एंटिसेप्टिक गुनों के कारण धनिया के सेवन से तवचा सुंदर बनती है और एक्जिमा इचिस्किन और रैशस से छुटकारा मिलता है धनिया शरीर में सूजन को भी कम करता है इससे मूं के छाले नश्ट हो जाते है यह डाइबीटीज के लिए भी बहुत कारगर है और इसके सेवन से ब्लड शु दिब्बे में रखी हुई सारी चीजे यह सब आपको परिवार का स्वास्थ उत्तम रखने के लिए सहायक है और मित्र बन कर आई है यह सारे मसाले उचित मात्रा में अवश्य यूज़ करें और इस डिब्बे को परिवार के स्वास्थे की कूंजी बनाए धन्यवाद झाल झाल